स्वागत है आप सबका दस की कमाई में और बाजार के जाने माने दिग्गज और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के विशेषज्ञ Ajay Bagga साहब हमारे साथ कार्यक्रम में हो चुके हैं शामिल। और बग्गा साहब स्वागत है आपका। आ, इस वक्त सबसे पहला सवाल मैं आपसे चीन को लेकर पूछूंगा, जहां थोड़ी सी चिंताएं कम होती दिख रही कोरोना को लेकर और धीरे धीरे अब ऐसा समझा जा रहा है कि फेज़ में वो अपने लॉकडाउन को ढीला कर रहे हैं, कम कर रहे हैं। आज मेटल स्टॉक्स भी मजबूत है, क्या समझा जाए, इसका क्या मतलब निकलेगा?
देखिए अनिल जी, जो नंबर निकल के आए चीन से वो काफ़ी ख़राब थे। आज सवेरे रिटेल का उनका 11% गिरा ईयर ऑन ईयर, जब 6% गिरने की उम्मीद थी। इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन माइनस 2.9, चीन में इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन गिरना बहुत मायने रखता है, दुनिया की फैक्ट्री है। बट उसके बाद मार्केट को जहां से हौसला मिल रहा है, एक तो उन्होंने मॉर्टगेज के रेट्स काटे, 29% चीन का जीडीपी रियल एस्टेट से आ रहा है। तो अभी तीन तरफा अभी चीन इकोनॉमी पे चैलेंज है। एक तो ये कोविड लॉकडाउन है जो वेल रिसर्च्ड है, दूसरा है रियल एस्टेट में क्रेडिट नहीं मिल रहा, रियल एस्टेट का खपत, मकानों की खपत कम हो गई है बहुत, और बहुत चैलेंजिंग हो रहा है उनको अपना कर्ज का इंटरेस्ट चुका पाना। तो रियल एस्टेट दूसरा स्लो डाउन है। और तीसरा जो चल रहा है, जो उन्होंने अक्टूबर 2021 से अली बाबा पे जो शुरू किया आक्रमण, और फिर अपने पूरे टेक्नोलॉजी शेयर्स पे, दिग्गज कंपनियों पे जो अंकुश कसा, उसके चलते इन्वेस्टमेंट्स काफी गिरे और माहौल खराब हुआ। अब ये तीनों को वो एड्रेस करने आ रहे हैं। पहला ये मॉर्टगेज का जो चेंज किया वो बहुत अच्छा है। दूसरा शंघाई में बोला कि दुकानें खुलनी शुरू हो जाएंगी, तो ये लॉकडाउन के संकेत आ रहे हैं कि शायद लॉकडाउन हटे। 40 करोड़ लोग 135 करोड़ में से चीन में लॉकडाउन में अभी हैं, तो ये बहुत बड़ा चीज रहेगा। तीसरा जो अब उम्मीद है कि सेंट्रल बैंक कुछ स्टिमुलस लेके आएगा, क्योंकि इस अक्टूबर में जो पीपल्स नेशनल कांग्रेस होने वाली है उसमें ताजपोशी होनी है। जी जिनपिंग का तीसरा अनप्रेसिडेंटेड टर्म वो इनॉग्रेट करने वाले हैं और उनको लाइफ टाइम प्रेसिडेंट बनाने वाले हैं। उसके चलते वो स्लो डाउन नहीं सहार सकते, इसलिए मैं कमोडिटीज पे पॉजिटिव रहा हूँ, स्पेशली मेटल शेयर्स में कहता रहा हूँ। तो चीन का ये हाल है अनिल जी, और इससे सेकंड ऑर्डर इफेक्ट दुनिया भर में आते हैं। आज सवेरे ऑस्ट्रेलियन डॉलर गिरने लग गया जब चीन के नंबर कमजोर आए, बट उसके बाद अब स्टिमुलस के होप पे हम देख रहे हैं मार्केट्स थोड़ा एक ठहराव ले रहे हैं और बढ़े हैं फिर से।
सर, ये जो हमने वीट एक्सपोर्ट का बैन लगाया है डोमेस्टिक प्राइसेस को कूल ऑफ करने के लिए, ग्लोबली भी हमने देखा है इन्फ्लेशन की तो एक चिंता है, आपसे लगातार चर्चा हो ही रही है, बट रिसेंटली थोड़े प्राइसेस कूल ऑफ ज़रूर हुए हैं। तेल की अगर आप बात कर लें, मेटल्स की बात कर लें, जो हाई दिख रहे थे दो तीन महीने, वहां से कूल ऑफ आया है। क्या बाजार अभी इसे कैप्चर करना बाकी दिख रहा है जहां तक इन्फ्लेशन का आगे कोऑर्डिनेटेड एक्शन आ रहा है सभी देशों की वजह से?
जी दीप, देखिए तो तेल तो अभी एक फ्लैट लाइन पे आ गया है क्योंकि अप्रैल मिडिल के बाद रेट्स नहीं बढ़ाए गए, चाहे तेल कंपनियां भारत सरकार से कह रही हैं कि रेट बढ़ाए जाएं और वैसे इंडिपेंडेंट हैं वो, बट हमने देखा है कि कोऑर्डिनेटेड एक एक्शन रहता है। आज जेट फ्यूल की प्राइस बढ़ाई गई ज़रूर। तो इन्फ्लेशन कहाँ है? इन्फ्लेशन बढ़ गया है और ये बढ़ा रहेगा। उल्टा अगस्त और सितंबर में भारत के लिए थोड़ा संकट है कि बेस इफेक्ट से अगस्त सितंबर का इन्फ्लेशन काफी पीक कर सकता है। तो इस साल हमें साढ़े छः परसेंट से सात परसेंट के करीब दिख रहा है इन्फ्लेशन अगले मार्च तक, जब फिर बेस इफेक्ट आने शुरू हो जाएंगे और फिर थोड़ा मध्यम हो जाएगा इन्फ्लेशन। ग्लोबली मेटल्स में एक काफी बड़ी करेक्शन आई थी आठ से पंद्रह परसेंट की चीन के स्लो डाउन के चलते। स्पेशली चीन का रियल एस्टेट सेक्टर अगर आप देखें तो लगभग दस से पंद्रह परसेंट ग्लोबल कमोडिटीज चीन का रियल एस्टेट सेक्टर खाता है और वहां जब स्लो डाउन आया हमने देखा कि लॉकडाउन्स के चलते और रियल एस्टेट के स्लो डाउन के चलते मेटल्स में करेक्शन आई थी। चीन का स्टिमुलस आता है, आप देखेंगे मेटल्स दौड़ेंगे क्योंकि ओवरऑल सप्लाई कम है और ये दस साल से जो इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट नहीं हुई, माइनिंग में हो, तेल की एक्सप्लोरेशन में हो। अब यूएस का रिग काउंट देखिए जो पीक था दो हज़ार दो सौ का, वो अभी भी डबल होके पिछले एक साल में हज़ार के नीचे है। तो इस तरह का अंडर इन्वेस्टमेंट रहा है कमोडिटीज में और डिमांड जब आती है तो कमोडिटीज आगे भागेंगे। सुपर साइकिल है, उसमें बने रहना है आपको। स्पेशली इन्फ्लेशनरी एनवायरनमेंट का एक तोड़ रहता है रियल एस्टेट, दूसरा रहता है कमोडिटीज। अगर आप रियल एसेट्स या रियल एसेट से जुड़े हुए स्टॉक्स खरीद पाए वो आपको इन्फ्लेशन में काफी हेल्प करते हैं। तीसरा रहता है फाइनेंशियल्स। फाइनेंशियल्स भी ज्यादातर अच्छा प्रदर्शन करते हैं इन्फ्लेशनरी टाइम्स में।
सर, ये Finland बोल रहा है हम NATO में जाएंगे, Sweden भी बोल रहा है NATO में जाएंगे, तो क्या ये वापस से मामला गर्म हो सकता है या फिर रूस पर दबाव बनेगा और जल्दी से युद्ध खत्म होगा? तो एक दोनों तरह से युद्ध की पोजीशन के हिसाब से भी और मार्केट के हिसाब से भी बताएं सर, इसका क्या असर पड़ेगा?
ये अनिल जी बहुत बड़ा कैटलिस्ट है हमारे लिए अगर कुछ युद्ध विराम हो जाता है Russia और Ukraine में। अब वो कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज भी आ रही हैं कि पुतिन को ब्लड कैंसर है और अगर वो ऑपरेशन के लिए गए तो उसको उनको उठने नहीं देंगे उनके आसपास के जो लोग हैं और उनको रिप्लेस हो जाएंगे। तो अब पता नहीं क्या सच्चाई है इस सब में, बट ये तय है कि Finland और Sweden जो न्यूट्रल रहते थे, और हमने अगर आपको याद हो अनिल जी फरवरी में भी हमने कहा था Ukraine को Finland का मॉडल अपनाना चाहिए था कि न्यूट्रल रहते, NATO की तरफ ना झुकते तो शायद युद्ध टल जाता, वो तो अभी निकला नहीं। तो उल्टा Russia को अभी और खामियाजा आ रहा है कि Sweden और Finland जो न्यूट्रल थे वो कह रहे हैं कि हम रुझान रखते हैं NATO की मेंबरशिप लेने का। टर्की ने इसका बहुत स्ट्रांगली विरोध किया है। सो टर्की थोड़ा फ्रंटिंग कर रहा है Russia के लिए। उनके जो प्रेसिडेंट हैं वो क्लोज हैं पुतिन से भी, और वो थोड़ा फ्लेक्सिंग कर रहे हैं कि हम नहीं आने देंगे इनको NATO के अंदर। बट Russia के लिए खतरा बनता है क्योंकि बहुत बड़ा एक बाउंड्री Finland का Russia के साथ है और जो अभी न्यूट्रल है, और बहुत सारे जॉइंट वेंचर कंपनियां हैं, ओपन बॉर्डर है, उस पर आर्मी नहीं है, तो Russia के लिए काफ़ी उससे दिक्कत आती है। ये ज़रूर है कि Sweden ने कल कहा हम NATO का बेस नहीं बनाएंगे, ना हम न्यूक्लियर वेपन्स आने देंगे। तो मिसाइलें जो जर्मनी में है, फ्रांस में है, अभी पोलैंड में नहीं है, वो Sweden और Finland में नहीं आएंगी। तो वो एक Russia के लिए उन्होंने एक वे आउट किया है। बट लगता है कि ये फॉलो थ्रू करेंगे। और इसमें अहम बात यह है, 1949 से इन्होंने ये कहा था कि हम वेस्टर्न हैं सोच में, बट ऑन द ग्राउंड हम न्यूट्रल हैं दोनों के बीच में। तो एक ये बफर जोन बने हुए थे कोल्ड वॉर के थ्रू आउट, ये बफर जोन रहे और सुरक्षित रहे। अब इनको इतना असुरक्षित लग रहा है कि NATO की मेंबरशिप ले रहे हैं, इससे रिस्क बढ़ता है। बट फिर मैं कहूँगा मार्केट के लिए हम कैटलिस्ट ढूंढ रहे हैं, ये मार्केट को बढ़ाएगी क्या चीज़? अगर Russia Ukraine का युद्ध विराम हो जाता है, वो बहुत बड़ा मार्केट के लिए एक अपवर्ड बायस हो सकता है। वही एक एक कैटलिस्ट आप कह सकते हैं इस पूरे सी ऑफ पेसिमिज्म में जो हमें दिख रहा है कि रेट्स बढ़ रहे हैं, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, ग्रोथ स्लो डाउन हो रही है, उस सब में अगर ये कुछ हो जाता है, इससे दबाव पड़ के अगर आता है, मुझे नहीं लगता अभी दबाव पड़ेगा। ये देखना है पुतिन की हेल्थ कैसी है और क्या Russia युद्ध विराम की तरफ बढ़ेगा या कितना उसका स्टेइंग पावर है, क्योंकि उसको रोज एक बिलियन डॉलर का अनिल जी इनकम आ रहा है Russia को तेल और गैस से। तो आ, साल के लगभग साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर्स उनके पास आ रहे हैं, तो खर्चा तो वो कर सकते हैं।
हम्म हम्म ओके, तो पैसे तो हैं मतलब इनके पास लड़ने के लिए अभी भी।
जी।
हाँ, आत्मबल सर सैनिकों का?
वो इनका ना ये ऑटोक्रेसी में इनको कोई फर्क नहीं पड़ता है। पच्चीस हजार पचास हजार लड़के नए मार, मारे गए, ज्यादातर कॉन्स्क्रिप्ट ही भेजे थे अठारह उन्नीस साल के, आ, बिल्कुल जो मैच्योर सोल्जर्स नहीं थे, तो इनको कुछ फर्क नहीं पड़ता अनिल जी। और ये प्रोपेगेंडा से अपना पूरा मीडिया भी कंट्रोल में रखते हैं, तो आम नागरिकों को पता नहीं लगता है कि कितनी तबाही हुई है।
ओ।
तो ये है कि इकोनॉमी काफ़ी इनकी ठप हो रही है, बट सेंट्रल बैंकर जो हैं इनकी वो बहुत ही चुस्त हैं।
हम्म।
उन्होंने पहले दिन 20 परसेंट कर दिया था इंटरेस्ट रेट। अब आप रूबल देखिए 130 तक पहुंच गया था रूबल टू द डॉलर, वो पैंसठ सत्तर पे आ गया। और 60 ऐसी कंपनियां हैं यूरोप की जो जिन्होंने रूबल अकाउंट खोल लिए गैसप्रोम के साथ। तो ये फोर्स कर रहे हैं उनको कि आप रूबल में पेमेंट करिए, तो यूरो बेच के रूबल खरीदते हैं और Russia को ही रूबल देते हैं, जिससे कि उनकी करेंसी बढ़ रही है। तो इनकी जो सेंट्रल बैंकर हैं वो बहुत सक्षम है।
<laughs>
वो रिजाइन करना चाह रही थी बट पुतिन ने उनको छोड़ने नहीं दिया देश।
हाँ हाँ, तो कमाल है, मतलब है गजब की स्ट्रेटेजी है। और यही वजह कि पूरी दुनिया में इस साल रूबल ही एकमात्र ऐसी करेंसी है जो डॉलर के सामने मजबूत है, बाकी सब कमज़ोर हुई है।
हम्म एब्सोल्युटली।
देखिए ये है स्ट्रेटेजी पूरी की पूरी Russia की जो आपको अभी बग्गा साहब ने समझाई। धन्यवाद सर समय देने के लिए आज और ग्लोबल मार्केट पर विस्तार से अपनी राय हमारे दर्शकों को गाइडेंस देने के लिए। Thank you sir.